नमस्कार दोस्तों आप सभी का स्वागत करते हैं अपने यूटूब चेनल टीच सुरच दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं Realme C61 फोन में लॉक्ट स्क्रीन पर कंट्रोल शेंटर शेटिंग कैसे आन करें तो guys उसके लिए आपको सबसे पहले करना क्या होगा आपको सबसे पहले अपने phone की शेटिंग को अन करना होगा guys आप अपने phone की शेटिंग को अन करना उसके बाद कुछ इस प्रकार का interface open हो जाएगा आपको देखें यहाँ पर एक आफ्सन मिल जाएगा notification status bar का आप इस पर क्लिक करना उसके बाद कुछ इस प्रकार का interface open हो जाएगा आप देख सकते हो यहाँ पर आपको एक आफ्सन मिल जाएगा lock screen का आप lock screen वाले आफ्सन पर क्लिक करना उसके बाद कुछ इस परकार का interface open होगा आपको यहाँ पर फर्ष्ट नमबर पर मिल जाएगा swap, swipe down on lock screen का अफ्सन जो कि यह on है आप इसे आफ कर देजीगा आप जब इसे आफ कर दोगे उसके बाद आप अपने फोन को lock करोगे और उपर से जब control center को कुछ इस परकार से श्लाइट करोगे तो आपका lock screen पर वाँ पर show नहीं होगा तो आप अपने फोन में lock screen पर control center setting को on और आप कुछ इस परकार से कर सकते हो I hope guys आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो like और channel को subscribe जरूर करें मिलते हैं फिर किसी दिन next topic, next video तब तक के लिए by take care